नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Tula राशि वालों, आपकी खुशियों को आखिर नज़र क्यों लगती है, कभी सोचा है आपने? चलिए आज हम आपको आपसे ही मिलवाते हैं और समझते हैं कि आपके खुशियों को नज़र करने का, लगने का कारण क्या है और इसका निवारण क्या है। Tula राशि शनिदेव की सबसे प्रिय राशि है और शुक्रदेव आपके राशि के स्वामी होते हैं। क्योंकि यहाँ पर शनिदेव के सबसे प्रिय राशि होने का भी कारण है और वो है हर मामले में ईमानदार होना, हर किसी को साथ लेकर चलना, मिल बांट कर खाना, सबके जीवन की परेशानियों को हमेशा ही बहुत ही ज़्यादा गौर से समझना, देखना और उनकी हेल्प करना। यही चीज़ें आपको सबसे हटकर बनाती है, सबसे जुदा बनाती है। वैसे तो आपके अंदर बहुत सारी खूबियाँ होती है, बहुत सारी संभावनाएँ होती है और वायु तत्व की राशि है, इसलिए आपके अंदर आकर्षण भी बहुत होता है। बहुत ही खूबसूरत ग्लैमरस राशि है Tula राशि। जब इतनी सारी खूबियाँ हैं तो फिर खुशियों को नज़र क्यों लगती है? ये तो यक्ष सवाल है। इसके भी बहुत सारे कारण हैं और वो कारण है आज हम आपको आपसे ही मिलवाने की कोशिश करेंगे। देखते हैं कितने सफल होते हैं। वैसे भी आपके साथ बहुत सारी बातें हमने अभी तक की है और आपके ढेर सारे प्यार भरे मैसेजेस देखकर बहुत ही मन प्रसन्न हो जाता है। सबके जवाब को देना आसान नहीं है, लेकिन फिर भी कोशिश करते हैं और ऐसे ही यूँ ही प्यार बरसाते रहें। एक बार फिर से हम आपका धन्यवाद करना चाहेंगे और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। Tula राशि वाले बहुत ही ग्लैमरस तो होते हैं और बहुत ज़्यादा उदार होते हैं। जीवन में सबको साथ लेकर चलना, सबकी केयर करना, ये चीज़ें इन्हें बहुत भाती है। खुद भी सलीके से रहेंगे और चाहेंगे इनके आसपास के लोग भी बहुत अच्छे से रहें। कभी भी अन्याय होते हुए, लोगों के बीच मतभेद होते हुए ये नहीं देख सकते। इन्हें कम मिल जाए ये संतुष्ट हैं, पर कोई और इनके कारण तकलीफ में रहे ये इन्हें गवारा नहीं। अब जो इतने बड़े दिल का मालिक हो, उन्हें जीवन में थोड़ी बहुत उतार चढ़ाव तो देखनी ही पड़ती है। तो ज़्यादा दरिया दिल होना भी कभी-कभी भारी पड़ जाता है। होता क्या है ना, भावनात्मक रूप से आपको लोग ब्लैकमेल करते ही चले जाते हैं लाइफ टाइम। उनके पास हो या ना हो, लेकिन आप बहुत महान हो, आपके पास बहुत है, ऐसी बातें आपके साथ अक्सर ही करते हुए मिल जाएँगे बहुत सारे लोग, चाहे वो आपके दोस्त हों, आपके अपने, आपके सगे भी कभी-कभी इसका फ़ायदा उठा ले जाते हैं।
फ़ायदा इसलिए नहीं उठाते कि वो आपके दुश्मन है, बल्कि इसलिए कि तुम इतने अच्छे से हो, इतने सुखी हो, तो चलो औरों को भी देखो, औरों के भी हेल्प करो। पर आप जानते हो आपके अंदर कितनी तकलीफ़ें हैं, आप कितने ज़्यादा परेशानी में समय गुजार रहे हो, लेकिन चेहरे पर ये जो मुस्कुराहट है ना, ये किसी को पता ही नहीं चलने देते क्या इनके जीवन में भी कष्ट है। लोग सोचते हैं तुला बड़े बड़े खुशनसीब होते हैं, इनको तो जीवन में कष्ट ही नहीं, तकलीफ ही नहीं, पर क्या ऐसा होता है? बिल्कुल नहीं। और जब अपने पीठ में छुरा भोंकते हैं ना, तो तकलीफ ज़्यादा होती है। अक्सर इनके साथ होता है, लेकिन फिर भी शिकायतें नहीं करते। बहुत बार ये होता है, अपने पराये कोई भी हैं, इनके पास बेमतलब के इनका इस्तेमाल करने, बहुत ही चापलूसी से बात करते हुए इनके करीब आएंगे और फिर अपना काम निकाल कर साइड हो जाएंगे। इनकी खुशियां लोगों से सहन नहीं होती। लोग चाहते, आखिर आपने एक कहावत सुनी होगी ना कि लोग पड़ोसी को प्रसन्न देख ही नहीं सकते। कहते हैं पड़ोसी इतना खुश क्यों है, आखिर क्या मिल गया इसे, हम खुश क्यों नहीं हैं। तो लोग पड़ोसियों के तक, तकलीफ़ों में आनंद लेते हैं, लेकिन खुशियों में इन्हें तकलीफ़ हो जाती है। और तुला वालों के बहुत सारे जलने वाले होते हैं, सामने में भले ही कोई ना दिखावा करे, पर इनसे जलते बहुत सारे लोग हैं। इनके अच्छे पहनने के तरीके से, इनके सलीके से जीवन में ये जो रहते हैं अपडेट, उससे जलते हैं। पर जलने वालों को क्या मिलता है? कुछ नहीं, उनका शनि ही गड़बड़ होता है। और तुला वालों का शनिदेव क्यों मजबूत है? क्योंकि ये किसी से जलते नहीं हैं, बिंदास अंदाज में जीवन जीते हैं, सबकी हेल्प करते हुए। लेकिन इमोशनली कभी-कभी आप थक जाते हो, कभी-कभी इतने थक जाते हो को लगता है जैसे आपको कोई समझता नहीं है, सिर्फ आपका इस्तेमाल कर रहा है, सिर्फ आपके पास आते तो हैं लोग अपने मतलब के लिए। बहुत थक जाते हो। हालांकि धन आपके पास आ ही जाता है दैव योग से, और इसी कारण तो आप सबकी हेल्प भी कर सकते हो। कभी-कभी महिलाओं के चक्कर में आप उलझ भी जाते हैं और इस कारण आपको लॉस भी होता है, खर्चा भी होता है। अगर आप महिलाओं के चक्कर में नहीं पड़ेंगे, खासकर गर्लफ्रेंड है या फिर कभी-कभी तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर जैसी चीज़ें इनके साथ हो जाती है। अब यहाँ पर भी ये बुरी तरह फंसते हैं। इनकी फरमाइशें हैं कि ख़त्म नहीं होती और ये हैं कि पूरी किए जाते हैं। हाँ, होश आता है पर सब लुट जाने के बाद। तो ऐसे आप इतना भी खुशी खुश होने का दिखावा ना करें, इतना भी ज़्यादा लोगों के सामने खुद को महान मत साबित करें कि लोग आपके खुशियों पर ही ग्रहण लगा दे, आपकी खुशियों पर ही नज़र लग जाए। थोड़े से संभलना होगा, थोड़े से समझना होगा कि ये गलत आकर्षण है, बेमतलब के खर्च करवाता है, जीवन में परेशानी भी इसी कारण से आती है। इसलिए आपको अपने जीवन को बैलेंस करके ही चलना चाहिए। जिस तरह से आप तमाम चीज़ों।
को बैलेंस करके चलते हैं, तमाम चीज़ों को बेहतर तरीके से करके चलते हैं, ठीक उसी प्रकार। अब यहाँ पर करेंगे क्या, कैसे अपनी लाइफ को बेहतर करें? पहली बात तो बार बार धोखा खाना छोड़ दें। दूसरों के सामने इतने भी मत आप महान बने कि लोग आपका इस्तेमाल करें। और हमेशा ही एक बीच का रास्ता निकालिए, ना बहुत ज़्यादा ना बहुत कम। जो भी करना है बस एक सलीके से एक सही रास्ते पे चलें। कभी भी लोगों के सामने अपनी खुशियों का बखान ना करें। हमारे पास ये है, हमने ये किया, हमारी इतनी सैलरी है, हम ये खरीदना चाहते हैं, हमने यहाँ यहाँ लिए हैं, तो ये चीज़ें गलत है। और ना ही कभी किसी के सामने रोना रोएं कि हमारे पास नहीं है। हालांकि हमारा टॉपिक है कि आपकी खुशियों को ग्रहण क्यों लगता है, तो ग्रहण लगने की कारण मूलतः यही है, इस पर आपको ध्यान देना है। करें क्या कि जीवन सब कुछ बेहतर हो जाए जीवन में। एक तो आप शनिदेव की सबसे प्रिय राशि हैं, तो शनिदेव के दामन ही थाम के चलिए, क्योंकि यही आपके जीवन में सब कुछ देते हैं, सब कुछ, लगभग सब कुछ। करेंगे रोज शाम में शनिदेव के मंत्र का जप करना है, ओम संग शनिश्चराय नमः। और साथ ही आपको यहाँ पर एक सरसों के तेल का दिया आप शनिवार की शाम पीपल के नीचे जलाया करें। अगर आप पीपल के नीचे नहीं जला सकते हैं तो अपने घर के मुख्य दरवाजे पर बाहर में आप एक सरसों का तेल का दिया हर शनिवार के दिन जलाइए। इससे पितृदेव भी प्रसन्न रहेंगे और जीवन आपका बैलेंस भी हो जाएगा। अपने लिए आप एक अपने फ्यूचर को ब्राइट बनाने के लिए कुछ उपाय भी कर सकते हैं, जैसे कि आप अपने पैसों को बढ़ाइए। आपके लिए शनिदेव वाले क्षेत्र बहुत अच्छे होते हैं, इन क्षेत्रों में जाने से आप बहुत तरक्की करते हैं। अभी वैसे भी आपके ऊपर शनिदेव का सस नामक महापुरुष राजयोग भी चल रहा है और इसका बेनिफिट तो आप अगले पाँच सालों तक लेंगे। हालांकि हर वक्त हर किसी का अप डाउन होता है, लेकिन आपके लिए पैसों का इन्वेस्टमेंट पेट्रोलियम, लोहा, इलेक्ट्रॉनिक जैसी धातुओं में करना अच्छा होता है, लेकिन गोल्ड में मत जाइएगा, आपको सोना सूट नहीं करता। और ना ही आप अनाज में करें, यानी अनाज यानी खाने पीने की चीज़ें जो होती है, तो यहाँ पर नहीं करना है। और चाहते हैं अगर कि आपके पास धन आता रहे, आप तरक्की करते चले जाएं, तो एक और काम करें। आप चूँकि शुक्र की राशि हैं इसलिए आप ग्लैमरस तो होते हैं, लेकिन शनिदेव को प्रसन्न रखना तो फर्स्ट आपका प्रायोरिटी होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर शनिदेव के बिना जैसा हमने कहा कि आपका जीवन चल ही नहीं सकता। यहाँ पर देखिए शुक्रदेव आपके मालिक हैं, तो आपका स्वास्थ्य, आपका आयु, आपका व्यक्तित्व, आपका आपका आकर्षण ये शुक्रदेव के पास है। और शनिदेव यहाँ पर आमतौर पर आपके जीवन में अपयश नहीं देते, लेकिन अपयश से बचाते जरूर हैं। यानी बेवजह लोग अगर आपको बदनाम करना चाहते हैं तो शनिदेव यहाँ ब-, आपका बचाव करते हैं, आपको एक सेफ जोन में ले जाते हैं। इसलिए हम कहते हैं बार-बार कि शनिदेव का उपासना जरूर करें।
और एक सबसे अंत में एक बात बताना चाहेंगे, अगर आप चाहते हैं कि जीवन में परेशानी ना आए, जीवन में हमेशा ही एक आगे बढ़ने के रास्ते आपको आ, सही तरीके से मिले, आपकी खुशियों को नज़र ना मिले, ना लगे, तो क्या करेंगे? आपको जो रोज़ रोज़ प्रेम होता है ना, आप इसी चक्कर में ज़्यादा बेवकूफ़ बन जाते हैं, आपकी खुशियों को नज़र लग जाता है। और इस आदत के पीछे आपकी कुंडली का चंद्रमा भी जिम्मेदार होता है। अब चंद्रमा को ठीक करने के लिए एक तो अपने संगति पर ध्यान दें, ये बहुत अच्छा है, और शनिदेव की उपासना भी करें, ये आपके लिए सबसे अच्छा, सबसे बेस्ट रहेगा। हालांकि आप जैसा कहें कि धन आता नहीं है कि आप खर्च करने की सोचते हैं, इधर से आया उधर से पैसे निकल गए, तो इस तरह से आप एक समय ऐसा होता है कि कभी-कभी आप हाथ खाली हो जाता है। अगर पैसे की बचत आसानी से ना हो तो गुरुवार के दिन धर्म स्थान पर जाके सर झुकाया करें, और चाहें तो गुरुवार के दिन दो केले का दान भी आप कर सकते हैं, पास के किसी मंदिर में रख सकते हैं, इससे भी आपको फ़ायदा होगा। तो आज हमने आपके साथ ढेर सारी जानकारियाँ शेयर की, पसंद आ रहा हो तब लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।